श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने जनता के भारी विरोध के बाद भी अभी तक पद से इस्तीफा नहीं दिया है। इस बीच श्रीलंका के कार्यवाहक राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे के आदेश पर देश की सेना ने मोर्चा संभाल लिया है और संसद के बाहर टैंक तैनात कर दिए हैं। वहीं श्रीलंका में प्रदर्शनकारी भी थोड़े नरम पड़ते नजर आ रहे हैं। प्रदर्शनकारियों की तरफ से कहा गया है कि वे आधिकारिक इमारतों को जल्द छोड़ देंगे। फिलहाल राष्ट्रपति गोटबाया ने अब तक इस्तीफे का ऐलान नहीं किया है। हालांकि गोटबाया ने बयान जारी करते हुए कहा है कि वे काफी दबाव में हैं। वहीं संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने कहा कि श्रीलंका के हालात पर उनकी लगातार करीबी नजर बनी हुई है। उन्होंने कहा है कि यह महत्वपूर्ण है कि विवाद की जड़ और प्रदर्शनकारियों की मांगों का समाधान किया जाए। इसके साथ ही यूएन महासचिव ने सभी पार्टी नेताओं से शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक परिवर्तन के लिए समझौते की भावना अपनाने की अपील की है। दरअसल श्रीलंका में बुधवार को हुई भारी विरोध प्रदर्शन की वजह से 80 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। पीएम आवास पर घुसने के दौरान करीब 42 लोग घायल हुए, जबकि संसद के नजदीक रात भर चले प्रदर्शन में 42 लोग घायल हुए। घायलों में एक आर्मी ऑफिसर समेत दो पुलिस ऑफिसर और दो पत्रकार भी शामिल हैं।